नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए साल का तोहफा शिक्षा विभाग की तरफ से दे दिया गया है। बाकी मेरी तरफ से भी आप सब लोगों को नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। बत्तीस हजार PRT और TGT शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। हाँ जी दोस्तों, नए साल के पहले ही दिन इतनी बड़ी खुशखबरी मायने रखती है, अच्छी शुरुआत है। इसी तरह आगे भी अगर हमें नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए तो कहना ही क्या है। काफी लंबा इंतजार केवीएस और एनवीएस की Recruitment का चल रहा है। केवीएस का तो काफी लंबा इंतजार हो गया है, तो उनकी भी उम्मीद है कि मार्च अप्रैल में हमें नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी DSSSB की तरफ से कल दो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं नॉन टीचिंग Recruitment के, वो जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूं। और टीचिंग PGT की जो वैकेंसियां हैं उनका नोटिफिकेशन के महीने में हमें DSSSB की तरफ से देखने को मिल जाएगा। तो काफी ज्यादा अपडेट आने वाले समय में Teachers Recruitment से जुड़ी हुई हमें देखने को मिलेंगी और वो सभी अपडेट हमेशा की तरह सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से ही प्रोवाइड कराई जाएंगी। बाकी आज की शुरुआत एक जनवरी 2022 की बड़ी ही अच्छी हुई है। बत्तीस हजार पदों के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इस विज्ञापन के माध्यम से ही सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिए और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए दोस्तों, कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा विभाग rajastan बीकानेर की तरफ से ये बत्तीस हजार पदों के लिए विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। PRT और TGT दोनों की Recruitment है और स्पेशल एडुकेटर की भी यहाँ एक हजार वैकेंसियां आई हुई हैं। प्रारंभिक शिक्षा विभाग द्वारा rajastan प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सीधी भर्ती दो हजार इक्कीस बाईस अंतर्गत अध्यापकों के बत्तीस हजार पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसके अंतर्गत प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक लेवल प्रथम एवं लेवल द्वितीय PRT और TGT सामान्य शिक्षा एवं विशेष शिक्षा के पदों पर rajastan पंचायती राज नियम उन्नीस सौ छियानवे के प्रावधानों के अनुसार पात्र अभ्यर्थियों से निम्नानुसार ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस इनका शुरू हो जाएगा। अध्यापक लेवल प्रथम गैर अनुसूचित क्षेत्र की ग्यारह हजार पांच सौ वैकेंसियां हैं और अनुसूचित क्षेत्र की पैंतीस सौ वैकेंसियां हैं। इसी तरह से विशेष शिक्षा में चार सौ चालीस और साठ वैकेंसियां हैं। अध्यापक लेवल द्वितीय में गैर अनुसूचित क्षेत्र की तेरह हजार चार सौ बीस और अनुसूचित क्षेत्र की पच्चीस सौ अस्सी वैकेंसियां हैं और विशेष शिक्षक की चार सौ पैंतालीस और छप्पन है। तो कुल मिला के इकतीस हजार वैकेंसियां तो सामान्य शिक्षक की हैं और एक हजार वैकेंसियां विशेष शिक्षक स्पेशल एडुकेटर की हैं। तो कुल बत्तीस हजार पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस दिनांक दस जनवरी दो हजार बाईस से दिनांक नौ फरवरी दो हजार बाईस के रात्रि बारह बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इच्छुक आवेदक उक्त निर्धारित अवधि में recruitment dot rajasthan dot G O V dot in पर एस एस I D के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करेंगे। विस्तृत विज्ञप्ति तथा जिलेवार पदों का विवरण विभागीय website education dot rajasthan dot G O V dot in slash elementary पर उपलब्ध रहेगी। अभी जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक जिलेवार पदों का विवरण आया नहीं है। हो सकता है आज शाम तक, बाकी आज शनिवार रविवार है, छुट्टी भी हो सकती है, सोमवार को भी हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस 10 जनवरी 2022 से शुरू होगा। उससे पहले सारी डिटेल, इसका बिल्कुल डिटेल्ड नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल जाएगा। ये वो नोटिफिकेशन है जो न्यूज़पेपर के लिए जारी किया गया है। ये देखिए प्रतिलिपि, संपादक समस्त समाचार पत्र राजस्थान, तो न्यूज़पेपरों को ये नोटिफिकेशन भेजा गया है। ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ जाएगा, हो सकता है आज शाम तक ही अपलोड कर दिया जाए। आगे देखिए, इच्छुक आवेदक को अपनी योग्यता एवं पात्रता के अनुसार संबंधित पद हेतु ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करना होगा। एक से अधिक पद की योग्यता एवं पात्रता होने पर प्रत्येक पद हेतु अलग-अलग आवेदन पत्र भरना होगा। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। गैर अनुसूचित क्षेत्र नॉन टीएसपी एरिया के विज्ञापित पदों के विरुद्ध अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी एरिया सहित संपूर्ण राजस्थान एवं राजस्थान के बाहर के निवासी आवेदन कर सकते हैं तथा अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी एरिया में विज्ञापित पदों के विरुद्ध केवल राजस्थान राज्य के अनुसूचित क्षेत्र के मूल निवासी सद्भावी निवासी ही आवेदन के पात्र होंगे। तो नॉन टीएसपी एरिया जो ये वैकेंसियां हैं 11,500 और 440 और 13,420 और 445, इनके लिए कोई भी कहीं से ऑल ओवर इंडिया लेवल से आवेदन कर सकता है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, बम्पर भर्ती है दोस्तों। आवेदन पत्र ऑनलाइन अंतिम रूप से सबमिट करने के पश्चात आवेदन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन, एडिटिंग अनुज्ञेय नहीं होगा तथा एडिटिंग, गलत सूचना एवं अपूर्ण आवेदन में सुधार हेतु के लिए कोई प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, आवेदन करने से पहले बिल्कुल ध्यान से सारी जानकारी, एक एक इंफॉर्मेशन क्रॉस चेक करके फिल करें। दोबारा आप उसमें बदलाव नहीं कर पाएंगे, कोई भी प्रार्थना पत्र आपका स्वीकार नहीं किया जाएगा उसके रिगार्डिंग। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन अंतिम रूप से सबमिट करने से पूर्व यह सुनिश्चित कर लेवें कि ई मित्र जन सुविधा केंद्र स्वयं द्वारा आवेदन पत्र में भरी गई समस्त प्रविष्टियां सही भरी हुई हैं। गलत सूचनाएं अंकित करने एवं कूट रहित दस्तावेजों के अपलोड करने पर अभ्यर्थी के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आगे देखिए, पूरा विवरण दिया गया है आवेदन शुल्क का। सामान्य वर्ग, क्रीमी लेयर वर्ग के, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व राज्य के बाहर के समस्त वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए सौ रुपए आवेदन शुल्क है। राजस्थान राज्य के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए सत्तर रुपए एप्लीकेशन फीस। समस्त विशेष योग्यजन तथा राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सहरिया वर्ग के लिए साठ रुपए एप्लीकेशन फीस। उक्त निर्धारित शुल्क के अभाव में आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा, जिसके लिए अभ्यर्थी स्वयं जिम्मेदार होगा एवं शुल्क एक बार जमा होने पर वापस नहीं लौटाई जाएगी। तो दोस्तों आवेदन शुल्क काफी कम है यहाँ, ये एक अच्छी बात है। और ऑनलाइन आवेदन आप 10 जनवरी 2022 से और 9 फरवरी 2022 के बीच में कर सकते हैं। आगे देखिए, और एक हेल्प डेस्क हेल्पलाइन नंबर भी विभाग की तरफ से जारी किया गया है, वो ये है, यहाँ कार्यालय समय में आप संपर्क कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, निदेशक प्रारंभिक शिक्षा एवं पंचायती राज rajastan बीकानेर की तरफ से ये शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और आज के सभी न्यूज़पेपरों में इससे जुड़ी हुई न्यूज़ भी पब्लिश की गई है। ये देखिए, आज का दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर है, rajastan का जयपुर एडिशन। इकतीस हजार पदों पर भर्ती की घोषणा की थी, एक हजार पद विशेष शिक्षकों के भी जोड़े। नए साल का तोहफा, बत्तीस हजार शिक्षकों की भर्ती होगी, ऑनलाइन आवेदन दस से। प्रारंभिक शिक्षा विभाग ने बेरोजगारों को नए साल का तोहफा देते हुए शुक्रवार को rajastan प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूल अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के तहत तृतीय श्रेणी शिक्षकों के बत्तीस हजार पदों पर भर्ती की विज्ञप्ति जारी कर दी है। सरकार ने पहले इकतीस हजार पदों पर भर्ती की घोषणा की थी, अब इसमें एक हजार पद विशेष शिक्षकों के जोड़े गए हैं। एक दिन पहले सीएम ने बीस हजार पदों पर नई भर्ती की घोषणा की थी। इसके अलावा बीस हजार पदों के लिए रीट का आयोजन भी किया जाएगा, उसकी घोषणा भी मुख्यमंत्री की तरफ से की जा चुकी है। बाकी बत्तीस हजार पदों के लिए रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन जारी ही कर दिया गया है। तो आने वाले समय में भी हमें rajastan में बम्पर भर्तियां देखने को मिलेंगी और हमेशा की तरह सारी जानकारी आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। और बिल्कुल समय से जानकारियां पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसी के साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को भी ज्वाइन सब्सक्राइब कर सकते हैं। उन दोनों का लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई सारी जानकारी जो अभी तक विभाग की तरफ से निकल के आई है आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। जैसे ही इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन जारी होगा आपको वो इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करा दी जाएगी कि इस राज्य में किस विषय के कितने पद हैं, वो जानकारी हमें उसमें देखने को मिलेगी। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।